नमस्कार डेली डारी नियोस में आप सभी का स्वागत हैं दिल्ली हिंसा को लेकर मुख्यमंत्री अर्विन केच्रिवाल ने गुर्वार को प्रेस कॉन्फरेंस की उन्होंने कहा कि हिंसा में हिंदू और मुसल्मान सब को नुक्सान हुआ है इस दोरान उन्होंने मुआवजे का भी एलान किया उन्होंने कहा कि इस्पिटाल में घायलों का इलाज मुफ्त में किया जा रहा है घायलों पर फरिष्टे योजना लागू होगी इस दोरान उन्होंने मृत्कों के परिवार को 10-10 लाख रुपए मुआफ़जा देने का भी ऐलान किया CM केजरिवाल ने आगे कहा कि मामली रूप से घायलों को 20-20 हजार रुपए का मुआफ़जा दिया जाएगा हिंसा में जिनके रुक्षे का नुक्सार हुआ है उन्हें 25 हजार ए रिक्षा के लिए 50 हजार जिनका घर जला है उन्हें 5 लाख दिया जाएगा इसका लावाद दुकान जलने पर 5 लाख रुपए का मुआफ़जा दिया जाएगा